हेलो क्लास, कैसे हैं आप लोग? तो आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं क्लास TWELFTH HISTORY chapter 6 बात करने वाले हैं। आज का हमारा टॉपिक है भक्ति और सूफी परंपरा के बारे में आज हम बात करेंगे। तो यदि हम बात करते हैं भक्ति के बारे में और सूफी के बारे में, तो भक्ति का मतलब यहाँ पर माना जाता है हिंदू से माना जाता है, और ये हम बात करते हैं सूफी, तो सूफी का मतलब हमारे पास होता है मुस्लिम के बारे में माना जाता है। तो इस टॉपिक में हम ये बात करेंगे कि भारत के अंदर हिंदू धर्म का विकास, अर्थात हिंदू धर्म के अंदर दो लोग जिसको हम बोलते हैं विष्णु और शिव, तो इन दोनों का विकास कहाँ पर होता है, किस प्रकार से होता है, किसने इनको बढ़ावा दिया, किस प्रकार से बढ़ावा दिया, कहाँ कहाँ पर ये फैला, इसके बारे में हम विस्तार से जानकारी प्राप्त करेंगे। और अगला हम जानेंगे मुस्लिम के बारे में कि भारत में मुस्लिम कब आता है, कहाँ से आता है और इसका फैलाव कैसे होता है, इसके बारे में हम विस्तार से जानेंगे। इसमें हम ये भी जानेंगे कि सूफी कौन थे, चिश्ती क्या था, चिश्ती सिलसिला क्या था, इसके मानने वाले कौन थे, किन्होंने इनको बढ़ावा दिया, किसने इसको फैलाने में मेन रोल प्ले किया, जिसके बारे में हम विस्तार से चालू करेंगे। तो आज के चैप्टर का हमारा जो पहला टॉपिक है वह है धार्मिक विश्वासों और आचरणों की गंगा जमुनी बनावट में बात करेंगे। तो गंगा जमुनी बनावट और स्ट्रक्चर की यदि हम बात करते हैं तो मतलब ये हुआ कि गंगा और यमुना, जो जमुना रिवर है या यमुना रिवर है, इसके आसपास में बड़ी मात्रा में रिलीजियस बिलीव और प्रैक्टिस किए गए, धार्मिक विश्वासों को बढ़ावा दिया गया और आचरणों को देखने में मिल जाता है, अर्थात उन्होंने इसको प्रैक्टिस में लेकर के आने का काम चालू किया। यदि हम बात करते हैं भारत के बारे में तो कहा जाता है कि एट और एटीन सेंचुरी, एट और एटीन सेंचुरी मतलब लगभग एक हज़ार सालों की बात की जा रही है। इस बीच भारत में साहित्य और मूर्तिकला दोनों में ही अनेक तरह के देवी देवता बड़ी मात्रा में देखने को मिलते हैं। मतलब ये हुआ कि हमारे यहाँ पर लगभग देखा जाए एट सेंचुरी से लेकर के एटीन सेंचुरी के बीच में तो भारत में कई सारे देवी देवताओं का पूजा पाठ, इनका प्रचलन, इनके मूर्तियाँ, इनके बारे में साहित्य देखने को और लिखने को मिल जाती है। ये भारत के अलग-अलग हिस्सों में, अलग-अलग भागों में लिखा गया, जैसे कि तमिल में लिखा गया, पाली में लिखा गया, संस्कृत में लिखा गया, ऐसे कई सारी अन्य भाषाओं में इसको लिखा गया और व्याख्या किया गया। कुछ भारत के राज्यों के लिए हम बात करें तो इनमें से कुछ ऐसे साहित्य की रचना की गई जो कुछ साउथ इंडिया में थे और कुछ नॉर्थ इंडिया में थे। यदि हम साउथ इंडिया की बात करते हैं तो साउथ इंडिया के अंदर इसका जो प्रचलन देखने को मिलता है तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका, जबकि यदि हम उत्तर भारत की बात करते हैं तो उत्तर भारत में इसका जो विकास देखने को मिलता है वो बिहार, यूपी, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र ऐसे कुछ राज्यों में देखने को मिल जाता है।
कहता है इस समय देवी देवता के रूप में, मतलब यदि हम बात करते हैं इस समय किन देवी देवताओं की पूजा की गई, तो उनकी पूजा की यदि बात की जाती है तो उसमें से हमारे पास आते हैं विष्णु, शिव और देवी की बात की जाती है। आपने पढ़ा होगा चैप्टर फोर्थ, चैप्टर फोर्थ में देवगढ़ पढ़ा होगा। देवगढ़ उत्तर प्रदेश में पड़ता है और उत्तर प्रदेश के अंदर भगवान विष्णु की मूर्ति लेटी हुई अवस्था में दिखाया गया है, जिससे समझ में ये आता है कि वहाँ पर भगवान विष्णु की पूजा हमारे यहाँ पर एशियन कल्चर के टाइम से चलती हुई आ रही थी, जिसे बाद के टाइम में अर्थात एट और एटीन सेंचुरी के टाइम में आगे बढ़ाने का काम चालू किया गया। यदि आप बात करते हैं शिव के बारे में तो शिव की आराधना, शिव की पूजा, शिव के बारे में जानकारियाँ हमारे पास कई पुराने ऋग्वेद, अथर्ववेद, पुराण, शिव पुराण में देखने को मिल जाती है। इसी प्रकार से देवियों को भी अनेक रूपों में व्यक्त किया गया और उनकी पूजा पाठ की आराधना को चालू किया गया। इस समय भगवान विष्णु, शिव और देवी की आराधना की परिपाटी फैलती है और लोगों के द्वारा अपनाई भी जाती है। मतलब ये हुआ कि लोगों ने इसे बढ़ चढ़ करके अपनाया, फैलाया और इसको अपने बिहेवियर में लेकर के आने का भी काम चालू किया। तो इस टॉपिक के अंदर हम यही पढ़ने वाले हैं कि भक्ति का विकास कैसे हुआ, भक्ति कैसे फैली, कहाँ पर फैली, किस प्रकार से फैलने का काम करती है, किन्होंने फैलाया, इसके बारे में हम विस्तार से बात करेंगे। तो आज का टॉपिक हम यहीं पे ख़त्म करते हैं इंट्रोडक्शन के साथ। कल हम चालू करेंगे नेक्स्ट क्लास में, जिसमें बात करेंगे कॉपरेशन ऑफ वर्शिप सिस्टम अर्थात पूजा प्रणालियों का समन्वय, कि कैसे इसमें समन्वय देखने को मिलता है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं इस क्लास में क्लास, तब तक के लिए धन्यवाद।